S F H chemistry channel में आपका स्वागत है। मैं हूं anil sharma और आज डिस्कस करने जा रहे हैं चालकत्व, चालकता और molar chalakta के बारे में। तो video को बिना स्किप किए पूरा देखिए, अन्यथा कुछ न कुछ ज़रूर मिस करेंगे इस चैप्टर में। तो आइए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। ये एक मेटल वायर का टुकड़ा है, मेटल का एक तार का टुकड़ा है और ये दोनों साइड क्रॉस सेक्शन दिखाया गया है, अनुप्रस्थ काट है। ये वायर जो है इसमें धातु के परमाणु हैं और धातु के परमाणु पूरे पूरा मेटल, उस मेटल का वायर उसी धातु के परमाणुओं से बना हुआ है जिसका ये है। अगर लोहे का है तो लोहे के परमाणु हैं। परमाणु बहुत छोटे होते हैं लेकिन यहाँ पर हम उन्हें बिंदुओं से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो परमाणु में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये परमाणु अपनी जगह फिक्स होते हैं और उनके जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, आउटर वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर एक इलेक्ट्रॉन को एक सिरे से दूसरे सिरे की तरफ जाना हो तो वो सीधे नहीं जा सकता, वो टेढ़े मेढ़े रुकावट उसे मिलती है रास्ते में। तो ये जो रुकावट मिलती है, प्रतिरोध मिलता है, उसको संघर्ष करना पड़ता है, तो यही जो है रेजिस्टेंस होता है तार का। यानी किसी भी धातु चालक में इलेक्ट्रॉन को जो रुकावट मिलती है तो इसको रेजिस्टेंस कहते हैं, R से व्यक्त करते हैं और ये इसका मात्रक ओम होता है। यानी जितना ज़्यादा ओम है, जितना ज़्यादा ओम उसका प्रतिरोध है, उतना ही ज़्यादा वो उसमें रुकावट है। और सिंबल भी उसका ऐसे बना सकते हैं ओम का। अब अगर ये R का व्युत्क्रम किया जाए तो वो चालकत्व होता है, यानी जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उतना उसमें कम चालन होगा, विद्युत चालन होगा, तो चालकत्व होगा। तो conductance C is equal to one upon R, यानी R के व्युत्क्रम को चालकत्व कहते हैं। तो यहाँ C का मात्रक क्लियर है कि ओम इनवर्स होगा। तो ये जो रेजिस्टेंस है तार का, ये किस बात पर निर्भर करता है? अगर इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा लंबी दूरी तय करनी है तो रुकावट ज़्यादा मिलेगी, यानी तार की लंबाई ज़्यादा होगी L, और क्रॉस सेक्शन का एरिया A अगर ज़्यादा होगा तो आसानी होगी। तो यहाँ एरिया की व्युत्क्रमानुपाती है और लेंथ के समानुपाती, यानी लम-, तार की लंबाई ज़्यादा होगी तो प्रतिरोध ज़्यादा होगा, और तार जितना मोटा होगा इलेक्ट्रॉन को आगे चलने का उतना अच्छा रास्ता मिलेगा, कहीं से भी निकल जाएगा। तो ये किसी, अ, पाइप में बहने वाले पानी के समान है कि मोटी पाइप में पानी आसानी से बहता है और पतली पाइप में उसे स्ट्रगल होता है, संघर्ष होता है। तो यहाँ पर R is equal to rho L by A, यहाँ रो जो है कांस्टेंट है और ये विशिष्ट प्रतिरोध है।
ये सिंबल रो का है, आर एच ओ रो, और ये कांस्टेंट है, समानुपाती का चिन्ह हटने पर रो आता है। तो यहाँ पर रो को हम लिख देते हैं rho is equal to R A by L, यानी अगर इसमें रो को एक किनारे करें, एक तरफ करें तो आर ए बाई एल होगा। अब अगर रो भी एक तरह का प्रतिरोध ही है, विशिष्ट प्रतिरोध है, तो अगर उसका व्युत्क्रम किया जाए तो चालकता आती है, ये जिसे हम कंडक्टिविटी कहते हैं। तो आर के व्युत्क्रम को चालकत्व और रो के व्युत्क्रम को चालकता कहते हैं। तो चालकता को हम कप्पा से डिनोट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। कप्पा एक ग्रीक सिंबल है जिससे हम चालकता को व्यक्त कर सकते हैं। तो ये जो आर है और रो में क्या अंतर है, अगर इसमें ए और एल का मान एक एक हो तो रो और आर बराबर होंगे, तो रो भी एक तरह का कंडीशनल रेजिस्टेंस ही है। अब हम रो की वैल्यू अगर रखें आर ए बाई एल, तो नीचे एल ऊपर चला जाएगा, R is kappa is equal to L by R A हो जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं one upon R into L by A, और वन अपॉन आर आप जानते हैं कि क्या है, वन अपॉन आर सी है, तो इसको दोबारा लिख देते हैं, वन अपॉन आर सी है, इसलिए वन अपॉन आर की जगह हम सी लिख देते हैं और एल बाई ए को वैसे ही लिख दिया। तो ये फार्मूला है, इसमें एल बाई ए कांस्टेंट होता है, जैसे कोई तार है उसकी लंबाई फिक्स्ड है, एक क्रॉस सेक्शन का एरिया फिक्स्ड है, तो ये, ये एल बाई ए जो है कांस्टेंट है यहाँ। लेकिन अगर हम विलयनों में विद्युत चालन की बात करें, मान लिया इस बर्तन में पानी भरा है और पानी में कुछ विद्युत अपघट्य मिला है, जैसे नमक जिसमें धनायन ऋणायन होते हैं, तो ऐसा कोई घोल है इसमें भरा हुआ और दो तार इसमें आए हैं जिसमें उनके सिरे पर दो प्लेटें लगी हैं। तो इन प्लेटों में, इन प्लेटों, ये प्लेटें विलयन में हैं और इनका क्षेत्रफल ए है, दोनों का ए ए है, और दोनों प्लेटें एक दूसरे से ए एल डिस्टेंस पे हैं, एल दूरी पर हैं, और किसी बैटरी से इसको हम अगर कनेक्ट कर देते हैं तो इलेक्ट्रॉन जो है आना शुरू होते हैं, यानी सर्किट कंप्लीट हो जाता है, परिपथ पूर्ण हो जाता है। इलेक्ट्रॉन एक तरफ विद्युत धारा चूँकि डीसी है, डायरेक्ट करंट है बैटरी में, तो एक दिशा में धारा बहने लगती है। तो ये जो है ये चालकता सेल है, यानी ये विलयन में विद्युत चालन हो रहा है। जैसे तार जितना है बाहर बाहर सर्किट में उतना तो तार में धारा बहती है, लेकिन दो प्लेटों के बीच में करंट कैसे बहता है, वो आयनों के कारण जो है विद्युत धारा बहती है। तो दो प्लेटों के बीच में जो मुक्त जो आयन उपस्थित होते हैं विलयन में, वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं करंट के लिए। तो पूरा सर्किट कंप्लीट होने के लिए दो प्लेटों के बीच में जो विद्युत चालन हुआ वो आयनों के कारण हुआ। तो यहाँ पर विलयनों में भी विद्युत चालन होता है, बशर्ते विलयन में जो विलेय घुला हो वो क्या होना चाहिए, विद्युत अपघट्य। जैसे NaCl है वो सोडियम आयन क्लोराइड आयन से बना होता है, इसलिए जैसे उसको पानी में घोलते हैं सोडियम आयन और क्लोराइड आयन पूरे विलयन में फैल जाते हैं रैंडमली। तो सोडियम आयन के चारों तरफ सोडियम आयन, क्लोराइड आयन ऐसे पूरा फ्रीली घूमते रहते हैं, कुछ ऐसा निश्चित नहीं होता है कि उनकी स्थिति फिक्स नहीं होती है। तो यहाँ पर बहुत सारे मैंने बना दिए हैं। अब सोडियम आयन को मान लिया एरो की दिशा में आगे बढ़ना है, तो उसको बगल का क्लोराइड आयन अपनी तरफ आकर्षित करेगा, ये भी क्लोराइड आयन आकर्षित करेगा, ये भी आकर्षित करेगा, यानी जितने अपोजिट चार्ज वाले हैं सब उसको आकर्षित करेंगे, तो उसको आगे बढ़ने में मुश्किल होगी। और जो सोडियम आयन है वो सोडियम आयन सोडियम आयन को प्रतिकर्षित करेंगे क्योंकि सेम चार्ज है, तो कोई प्रतिकर्षित करेगा कोई आकर्षित करेगा। तो सोडियम आयन को अगर विलयन में आगे मूव करना है तो उसको प्रतिरोध मिलेगा। तो ये जो आकर्षण प्रतिकर्षण है इसके कारण प्रतिरोध होता है आयनों को। तो विलयन में जो विद्युत चालन होता है उसमें भी प्रतिरोध होता है, रेजिस्टेंस होता है। वो रेजिस्टेंस आकर्षण प्रतिकर्षण के कारण होता है और आयनों की संख्या भी ये तय करती है कि उसमें कितना प्रतिरोध होगा। तो इसलिए ये जो फार्मूले हैं ये विलयन में जो विद्युत चालन होता है उस पर भी लागू होते हैं। और यहाँ जो एल बाई ए है, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी और प्लेटों का क्षेत्रफल, ये चूँकि फिक्स्ड होता है, ये इसलिए जो है इसको हम सेल कांस्टेंट कहते हैं। और सेम फार्मूला यहाँ अप्लाई होगा और R is equal to rho L by A. और इस तरह से अगर L और A का मान एक एक है, यानी दोनों के बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है प्लेटों के बीच की, और प्लेटों का क्षेत्रफल एक सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो R और रो बराबर होंगे। तो ये फार्मूले जो है दोनों चाल, ये चालकता सेल है, यानी सेल वो होता है एक ऐसा सेटअप जिसमें दो प्लेटें इलेक्ट्रोड पड़े हों और विलयन भरा हो विद्युत अपघट्य का। तो ये भी एक चालकता सेल है और इसमें बाहर से एक बैटरी लगाई गई है। तो चालकता सेल का जो एल बाई ए का जो अनुपात है उसको हम सेल स्थिरांक कहते हैं, सेल कांस्टेंट कहते हैं। और कोई भी चालकता सेल प्रयोगों के लिए रेडीमेड मार्केट में यानी अवेलेबल होते हैं और उनको यूज़ करते हैं तो उनका एल बाई ए जो है फिक्स्ड होता है।
तो यहाँ एल बाई ए की जगह हम सूत्र में सेल नियतांक लिख देते हैं। तो सेल नियतांक निकालने के लिए अगर कप्पा और सी पता है तो सेल नियतांक हम निकाल सकते हैं, और अगर कप्पा निकालना है यानी अगर दो चीज़ें पता है तो तीसरी निकाल सकते हैं। तो यहाँ L by A is equal to kappa by C भी वो सेम चीज़ है, पक्षांतर करके फार्मूला बन जाता है। तो ये दो चीज़ें हमें समझना molar chalakta को है, लेकिन उससे पहले ये दो चीज़ें जाननी ज़रूरी हैं कि चालकत्व और चालकता क्या होती है। तो एक कंडक्टेंस है, दूसरा कंडक्टिविटी है। तो ये फार्मूला जो kappa is equal to one upon R into L by A है, ये दोनों फार्मूले तो समझ में आ गए होंगे आपके। अब यहाँ पर ऊपर चालकत्व में सी का मात्रक तो ओम इनवर्स है, लेकिन यहाँ पर क्या है, वन अपॉन आर, आर की जगह ओम और एल सेंटीमीटर में, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में, तो स्क्वायर सेंटीमीटर कटेगा, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, ये कप्पा का मात्रक है, यानी ये चालकता का मात्रक है। और ओम इनवर्स को हम साइमंस यानी कैपिटल एस से भी प्रदर्शित करते हैं, और ओम इनवर्स को हम मो भी लिखते हैं, एम एच ओ। तो ये मात्रक हम यूज़ कर सकते हैं। तो अब समझते हैं कि molar chalakta क्या होती है। तो जैसा कि इसमें इसका सिंबल देख रहे हैं, ये लैम्डा है, उसके बगल में छोटा सा एम लिखा हुआ है, तो ये molar chalakta का सिंबल है ऐसे। अब इसमें जैसे ये जो चालकता सेल है, इसमें इलेक्ट्रोलाइट का विलयन है और इसका आयतन निश्चित है, यानी इसमें हमने कोई विद्युत अपघट्य मिलाया है और कितना मिलाया है, एक मोल, सपोज NaCl मान लिया, वैसे कुछ भी मिला सकते हैं। तो NaCl का अणुभार कितना होगा, सूत्रभार ये अट्ठावन पॉइंट पाँच ग्राम, जो कि इक्विवेलेंट है एक मोल के, यानी सूत्र से जो मात्रा आती है उसके आगे ग्राम लिख दिया जाए तो वो एक मोल के इक्विवेलेंट होता है। तो एक मोल NaCl उपस्थित है इस निश्चित आयतन वाले विलयन में। तो अब यहाँ पर जो भी रेजिस्टेंस आएगा उसको हम यहाँ रखेंगे और L बाई ए, एल और ए का मान रखेंगे तो इससे कप्पा आ जाएगा। तो यानी रेजिस्टेंस, यहाँ पर रेजिस्टेंस जो है इस बात पर निर्भर करता है, आर का मान उसमें कितना हम विद्युत अपघट्य घोल रहे हैं इस बात पर भी निर्भर करता है। ज़्यादा है कम है उससे आयनों का, आयनों के बीच की दूरी घटती बढ़ती है। तो molar chalakta क्या है, जैसे कि परिभाषा से क्लियर है कि जब विलयन के एक निश्चित आयतन में विद्युत अपघट्य का एक मोल घुला होता है, इसमें एक मोल घुला है, वन मोल, तो उससे उत्पन्न चालकता कप्पा को उस विलयन की molar chalakta कहते हैं। तो यहाँ पर lambda M is equal to kappa into V M, ये जो है molar chalakta का सूत्र है। लेकिन वी एम क्या है, वी एम वॉल्यूम है, लेकिन कौन सा वॉल्यूम है? ये वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब में वॉल्यूम है और विलयन का वॉल्यूम है जिसमें एक मोल विद्युत अपघट्य घुला हुआ है। तो एक मोल जितने आयतन में, मान लिया आ, हमारे पास 100 एम एल पानी है, उसमें हमने एक मोल नमक घोल दिया अट्ठावन पॉइंट पाँच ग्राम, तो यहाँ पर वी एम उतना लिया जाएगा, यानी hundred M L, hundred centimetre cube. तो सेंटीमीटर क्यूब में ये है क्योंकि एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर एक एम एल होता है, तो यहाँ सेंटीमीटर क्यूब जिसे एक सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई ऊंचाई का एक क्यूब है, उसमें जितना उसका जो आयतन होता है वही सेंटी एक सेंटीमीटर क्यूब है। तो वी एम का मात्रक सेंटीमीटर क्यूब है। तो सेंटीमीटर क्यूब में वो आयतन जिसमें एक मोल, चूँकि इसमें विद्युत अपघट्य हमने एक मोल डाला है तो इसलिए, और इसका आयतन वी एम है, तो इसका हम रेजिस्टेंस निकालेंगे, कप्पा निकालेंगे और इस तरह से सूत्र से लैम्डा एम निकाल लेंगे। तो मान लिया इसमें इस जो विलयन है इसकी मोलरता एम मोल प्रति लीटर है। जैसे कोई भी विलयन बनाते हैं तो उसकी सांद्रता मोल प्रति लीटर में ही ज्ञात करते हैं। तो एम मोल प्रति लीटर का मतलब हुआ एम मोल घुला है एक लीटर में। एक लीटर का मतलब क्या हुआ, एक हज़ार एम एल। तो एक हज़ार एम एल हम लिख देते हैं, कोई फ़र्क नहीं। और एक मिली मतलब क्या होता है, एक सेंटीमीटर क्यूब, तो एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब लिख देते हैं। इसका मतलब एम मोल घुला है एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब में, तो एक मोल घुला होगा एक हज़ार बटे एम इंटू वन। तो ये जो है सेंटीमीटर क्यूब में वो आयतन है जिसमें एक मोल विद्युत अपघट्य घुला है। तो हम वी एम की जगह क्या लिखते हैं, एक हज़ार बटे एम। ये जब रखते हैं तो वी एम की वैल्यू है। अगर मोलरता हमें पता है तो एक हज़ार बटे एम का मतलब है कि वो वॉल्यूम जिसमें एक मोल विद्युत अपघट्य घुला है। तो लैम्डा एम का सूत्र क्या हो गया, lambda M is equal to kappa into one thousand upon M. तो एम क्या है, मोलरता है, कप्पा क्या है, चालकता है। तो इस तरह से अगर हमें कप्पा पता है और विलयन की मोलरता पता है तो हम molar chalakta ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने निश्चित आयतन शब्द क्यों इस्तेमाल किया, क्योंकि एम मोल घुला है एक लीटर में, तो यहाँ आयतन निश्चित है, तो ये इसलिए उसमें एक लीटर में एक एम मोल घुला हुआ है। तो एक मोल कितने में घुला होगा, वो तो एक लीटर होगा नहीं, वो वन थाउजेंड बाई एम है। तो लैम्डा एम का मात्रक क्या होगा, अब कप्पा का मात्रक, इसके पहले अभी आपने जो चालक चालकता कंडक्टिविटी के बारे में बता रहे थे, kappa is equal to one upon R into L by A, तो उससे क्या आया था, उससे कप्पा का मात्रक आया था ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, तो ohm inverse centimetre inverse into एक हज़ार बटे एम, ये एक तरह से सेंटीमीटर क्यूब एक हज़ार क्या है, ये सेंटीमीटर क्यूब और एम मतलब क्या है, ये है मोल। तो अगर सेंटीमीटर क्यूब को हम नीचे लाएं तो मोल प्रति सेंटीमीटर क्यूब हो गया, मोल बटे सेंटीमीटर क्यूब तो मतलब मोल प्रति एक निश्चित जो आयतन है, तो मोल प्रति सेंटीमीटर क्यूब, तो प्रति वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पर उसको हम एक हज़ार जो है ये one M by one thousand यानी मोल प्रति एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब, तो इसका होगा सेंटीमीटर क्यूब अपॉन, जिससे इसको मोल के नीचे सेंटीमीटर क्यूब लाएँ या वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब लाएँ तो ये सेंटीमीटर क्यूब ऊपर जाएगा, मोल नीचे आएगा, तो सेंटीमीटर क्यूब से माइनस वन कटेगा, तो यहाँ पर ohm inverse centimetre square mole inverse, ये इसका मात्रक हो गया, ohm inverse centimetre square mole inverse. तो इस प्रकार ये बात क्लियर हो गई कि molar chalakta एक निश्चित आयतन यानी विलयन के एक निश्चित आयतन में जिसमें विद्युत अपघट्य का एक मोल घुला होता है, यानी उस एक मोल से उत्पन्न जो धनायन ऋणायन होते हैं वो जो चालकता उत्पन्न करते हैं उसके कारण जो विद्युत चालन होता है, तो उस, उस, उसकी जो चालकता है उसको molar chalakta कहते हैं। तो यहाँ पर लैम्डा एम का मात्रक भी ohm inverse centimetre square mole inverse है, और जिसको हम लिख सकते हैं S centimetre square mole inverse, लेकिन कभी-कभी सेंटीमीटर स्क्वायर की जगह मीटर स्क्वायर भी यूज़ होता है। तो चूँकि हंड्रेड सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर ten to power four centimetre square is equal to one metre square हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई चीज़ अगर सेंटीमीटर स्क्वायर में है तो उसको उसकी जगह हम मीटर स्क्वायर ला सकते हैं इस ten to power minus four factor का। हमें पूरी उम्मीद है ये तीनों टॉपिक्स आपकी समझ में आए होंगे, तो ये हमें कमेंट करके बता दीजिए। अगर आप पहली बार इस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम फिर मिलने वाले हैं नेक्स्ट video में विद्युत रसायन से पार्ट नाइन में।